आपके पास vivo y20 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप caller id and spam की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप डायलर पे जाएंगे, थ्री डॉट पे जाएंगे, सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे, caller id and spam पे क्लिक कर लेंगे। इसे ऑन रखेंगे तो आपको caller id शो करेगा आपकी स्क्रीन पे, जो भी आपको कॉल करेगा, जहाँ से कर रहा है उसकी आईडी शो हो जाएगी, जैसे कि कंपनी वाला, इंश्योरेंस वाला है। और filter spam call को ऑन कर देंगे तो जेन्युइन कॉल ही सिर्फ आपको रिसीव होगी, जो भी फ्रॉड कॉल्स होंगी वो बैकग्राउंड में ही ब्लॉक हो जाती हैं। ठीक है, इसको बैक कर देंगे ऑन करके। इसके बाद बारी आती है मैसेज स्पैम की। मैसेज बॉक्स पे आप चले जाएंगे, थ्री डॉट पे जाके सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे, जर्नल पे जाएंगे, स्क्रॉल कर लेंगे, spam protection पे क्लिक करके इसे ऑन कर लेना है। और स्पैम मैसेजेस आप यहाँ से देख सकते हैं, स्पैम एंड ब्लॉक से यहाँ पे स्पैम मैसेजेस शो हो जाएंगे। अनब्लॉक करना तो कर सकते हैं। और अगर आपका spam, uh, caller id and spam काम नहीं कर रहा है तो इसको फिक्स करने के लिए आप यहाँ पे डायलर, अ, सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे, स्क्रॉल कर लेंगे, ऐप्स के ऑप्शन पे जाना है, डिफ़ॉल्ट ऐप पे जाएंगे और यहाँ पे caller id and spam app पे क्लिक करके अपना डायलर सेलेक्ट कर लेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट ये नन पे होता है, आपको ये डायलर सेलेक्ट कर लेना है अपने वाला। इसके बाद बैक कर लेंगे। इसी टाइप के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।